Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ साउथ इंडिया की बहुत ही फेमस और बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो कि है lemon rice की, जो कि बहुत ही क्विकली और झटपट से बन जाती है। मिनटों में इसे तैयार कर सकते हैं। और आप हमारी थाली का लुक देखिए और आप सामने से हमारे lemon rice को देखिए, परफेक्ट कलर, परफेक्ट टेक्सचर, बहुत ही खिली खिली और नॉन स्टिकी lemon rice हम बनाएंगे घर पर, बहुत ही इजी मेथड से, बिल्कुल मिनटों में। जी हाँ फ्रेंड, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले मैंने कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल को गर्म कर लिया अच्छी तरह से। और तड़के में मैंने यहाँ मूंगफली, हरी मिर्च, चने की दाल, राई, उड़द की दाल, करी पत्ते और सूखी लाल मिर्च को लिया है और सारी चीज़ों को ऐड कर लें और तकरीबन एक मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर भुनना है। तो देखिए, इसे अच्छे से भून लिया है। तो अब यहाँ पर ऐड कर देते हैं वन फोर टी स्पून हल्दी का पाउडर, साथ ही स्वाद के अनुसार नमक और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए तीस से चालीस सेकंड के लिए भुना है। अब यहीं पर ऐड कर देंगे हम अपने तैयार किए हुए चावल को। तो आप कोई भी चावल ले सकते हैं यहाँ पर। तो रॉ rice लें जिसमें खुशबू अच्छी होती है, तो उससे चावल का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और उससे अच्छे से डालने के बाद अच्छी तरह मिला लें और ऊपर से ऐड करें फ्रेश धनिए को और एक lemon के रस को मैंने ऐड कर लिया है और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लें। और इस दौरान हमारा फ्लेम मीडियम टू लो रहेगा। और सारी चीज़ों को lemon के साथ भी एक मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लिया और ऊपर से ऐड कर देंगे फ्रेश धनिए को और कवर कर देंगे इसे तीन से चार मिनट के लिए स्टैंडिंग टाइम पर। फ्लेम हमारा ऑफ था और देखिए बिल्कुल तैयार है हमारा खिला खिला परफेक्ट lemon rice, जो कि मिनटों में तैयार हो गई। बहुत ही आसान था इसे बनाना। देखिए बिल्कुल नॉन स्टिकी है और खिली खिली है। सामने से आप इसका लुक और टेक्सचर देखिए, कलर भी बहुत ही परफेक्ट आया है। बहुत ज़्यादा हल्दी का इस्तेमाल ना करें, सिर्फ वन फोर टी स्पून। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।